नमस्कार मित्रों, हमारा आज का पाठ है बाल राम कथा से sone ka hiran. sone ka hiran मारीच राम को कुटिया से निकलते देखकर कुलांचे भरने लगा। वह राम उसने राम को बहुत छकाया। झाड़ियों में छिपता बाहर आता, राम को कुटिया से दूर ले गया। राम जब भी उसे पकड़ने का प्रयास करते वह भागकर दूर चला जाता। हिरण इतना चालाक है कि राम को कभी इतनी दूर नहीं ले जाता कि राम उस तक पहुंच न सके। राम के जब सारे प्रयास हिरण को जीवित पकड़ने के विफल होने लगे तो उसने हिरण को मारने का सोचा। एक ही बाण से उसने मायावी हिरण को मार डाला। मायावी हिरण मारीच पर बाण लगते ही उसने अपनी आवाज बदलकर राम की आवाज में आवाज निकाली, हे राम, हे सीता, हे लक्ष्मण। राम ने जब इस आवाज को सुनी तो मायावी की सारी पोल उसके सामने आ गई। वह समझ चुका कि मायावी क्या चाहता था। अब उसके दूसरे प्रयास को विफल करने के लिए वह तेजी से कुटिया की तरफ वापस भागने लगा। उसने पलटकर मारीच को देखा भी नहीं। मारीच अधिक देर तक राम के बाण को सहन नहीं कर सका और जल्दी उसके प्राण उड़ गए। रावण एक विशाल वृक्ष के पीछे खड़ा खड़ा था। वह प्रसन्न था, उसकी चाल सफल हो गई। मारीच ने अपनी भूमिका बहुत अच्छे से निभाई थी। अब तक उसने जैसा सोचा था वैसा ही हुआ था। रावण को राक्षस अकंपन की याद आ गई, जिसने कहा था कि सीता का हरण कर लो तो राम के प्राण अपने आप ही निकल जाएंगे, वह निशक्त हो जाएंगे। रावण अगले चरण की तैयारी में जुट गया। यह मायावी पुकार सीता ने भी सुनी और लक्ष्मण ने भी सुनी। लक्ष्मण ने इसका रहस्य तुरंत ही समझ गया राम की तरह। उन्होंने बाण चढ़ाकर धनुष दृढ़ता से पकड़ लिया और अपनी चौकसी बढ़ा दी। वे राक्षसों की अगली चाल का सामना करने के लिए तैयार थे। साथ ही उन्हें राम का आदेश याद था कि लौटने तक सीता की सुरक्षा। लक्ष्मण इसमें कोई भी चूक नहीं चाहते थे। लेकिन सीता ने यह आवाज सुनी और वह विचलित हो गई। घबराकर द्वार पर आई और लक्ष्मण से कहा, हे लक्ष्मण, तुम जल्दी जाओ, आवाज की दिशा में तुम्हारे भाई जरूर किसी संकट में हैं। उन्होंने सहायता के लिए पुकारा है। मैंने आज तक उनकी ऐसी कातर आवाज नहीं सुनी है। हे लक्ष्मण, जल्दी जाओ। लक्ष्मण ने कहा, आप चिंता न करें माते। और सीता को वह आश्वस्त करना चाहते थे, राम संकट में नहीं है, हो ही नहीं सकते, उनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। हमने जो आवाज सुनी है वह बनावटी है, मायावी राक्षसों की चाल है। मुझे राम पर पूरा भरोसा है, आप निश्चिंत रहें। सीता को लक्ष्मण का इस कठिन समय पर इतना शांत होना अच्छा नहीं लगा। इसके पीछे उन्हें षड्यंत्र दिखाई दिया। उन्हें लगा लक्ष्मण राम का भला नहीं चाहते, वह उनके हितैषी नहीं है। वह चाहते हैं कि राम मारे जाए और राजपाट उनका हो जाए, रास्ते का कांटा ही खत्म हो जाए। वो कहने लगी, तुम्हारा मन पवित्र नहीं है, कलुषित है, पाप है उसमें। मैं समझ सकती हूँ कि तुम अपने भाई की सहायता के लिए क्यों नहीं जा रहे हो। सीता ने यहाँ तक कह दिया कि वे भरत के गुप्तचर हैं। सीता की बातों से लक्ष्मण को बहुत गहरा धक्का लगा। उनका हृदय छलनी हो गया, परंतु उन्होंने पलटकर जवाब नहीं दिया। वो चुपचाप से झुकाकर उनकी सीता की बातें सुनते रहे। वह सीता की पीड़ा को समझ रहे थे। केवल इतना बोले, हे देवी, यह राक्षसों का छल है। खर दूषण के मारे जाने के कारण राक्षस बौखला गए हैं। वो हमसे बदला लेना चाहते हैं। आप उनकी चाल में न आए, वे कुछ भी कर सकते हैं। मुझ पर विश्वास करें, राम को कुछ नहीं होगा। सीता का क्रोध और बढ़ गया। क्रोध से उनकी आंखों में आंसू बहने लगे। उन्हें लक्ष्मण की बात सही भी लग रही थी, परंतु राम से बिछड़ने का डर भी था। उन्होंने कहा, राम से बिछड़कर मैं जी नहीं सकती, मैं जान दे दूंगी। हे लक्ष्मण, तुम उन्हें लेकर आओ। लक्ष्मण राम के लिए राम की आज्ञा का उल्लंघन कर रहे थे। उन्होंने सीता को प्रणाम किया और राम की खोज में निकल पड़े। लक्ष्मण के जाते ही रावण आज पहुंचा, सन्यासियों की वेशभूषा में। सीता ने समझा कोई सन्यासी है और उसने उसका स्वागत किया। रावण ने सीता के रूप, संस्कार और साहस की प्रशंसा की। उसने सीता का परिचय प्राप्त करने के बाद कहा, सुमुखी, मैं रावण हूँ, राक्षसों का राजा, लंकाधिपति। मेरा नाम लेने पर लोग थरथरा उठते हैं, लेकिन तुम सुंदरी हो, सबसे अलग हो। तुम्हारे लिए मैं स्वयं चलकर आया हूँ। मेरे साथ चलो, सोने की लंका में रहो, मेरी रानी बनकर। सीता यह सुनकर क्रोधित हो उठी। उसने कहा, मैं प्राण त्याग दूंगी, लेकिन तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगी। मैं राम की पत्नी हूँ, वे महाबलशाली हैं, उनकी शक्ति का तुम्हें अनुमान नहीं है। तुम यहाँ से चले जाओ, वरना तुम्हारा अंत निश्चित है। रावण ने सीता की बात अनसुनी कर दी, खींच कर उन्हें अपने रथ में बैठा लिया। सीता प्रयास करती रही, पर रावण के चंगुल से मुक्त नहीं हो पाई। अब स्वयं को असहाय पाकर वह विलाप करने लगी, हे राम, हे लक्ष्मण, पुकारती रही, मेरी सहायता करो। रावण का रथ लंका की ओर उड़ चला। मार्ग में वह पशुओं, पक्षियों, पर्वतों, नदियों से कहती जाती कि कोई भी उनके राम को बता दे, रावण ने उनका हरण कर लिया है। गिद्धराज जटायु ने सीता का विलाप सुना। उसने ऊंची उड़ान भरी, राम रावण के रथ को घायल कर दिया, रावण को घायल कर दिया। रावण का रथ नीचे गिर पड़ा। ये देखकर रावण ने पक्षीराज पर तलवार चला दी। रावण का रथ टूट चुका था, उड़ान नहीं भर सकता था। उसने तत्काल सीता को अपनी बाहों में दबाया और दक्षिण दिशा की ओर उड़ने लगा। सीता को लगा अब उनकी कोई सहायता नहीं कर सकता, उनका बचाव केवल एक ही कर सकता है और वो है राम। वह चाहती थी कि राम को किसी तरह उनका समाचार मिल जाए। उन्होंने अपने आभूषण उतार कर फेंकना आरंभ कर दिया। आभूषण वानरों ने उठा लिया। उन्हें आशा थी कि वानर उनके ये आभूषण राम को दिखाएंगे, राम समझ जाएंगे। रावण समझ न सका। रावण सीता को आभूषण फेंकने से नहीं रोका। उसे लगा सीता शोक में ऐसा कर रही है। कुछ ही समय में रावण लंका पहुंच गया। वह अपने धन वैभव से सीता को प्रभावित करना चाहता था। उन्हें लेकर सीधे अंतःपुर पहुंचा।
राक्षसियों को सीता की निगरानी करते रहने को कहा और बाहर निकल गया। थोड़ी देर बाद वह पुनः लौटा और सीता को घूरते हुए कहा, सुंदरी, मैं तुम्हें एक वर्ष का समय देता हूँ, निर्णय तुम्हें करना है। मेरी रानी बनकर लंका में राज करोगी या विलाप करते हुए जीवन बिताओगी? सीता बार बार रावण को धिक्कारती रही, राम के ही गुणगान करती रही। रावण को गुस्सा आ गया। उसने कहा, तुम्हारा राम यहाँ कभी नहीं पहुंच सकता, तुम्हें कोई नहीं बचा सकता, तुम्हारी रक्षा केवल मैं ही कर सकता हूँ। तुम मुझे स्वीकार कर लो और चैन से जीवन व्यतीत करो। और सीता ने कहा, पापी रावण, राम तुझे अपनी दृष्टि से जला कर राख कर सकते हैं, उनकी शक्ति देवता भी स्वीकार करते हैं। मैं उस राम की पत्नी हूँ जिसके तेज और पराक्रम के आगे कोई नहीं ठहर सकता। तेरा सारा वैभव मेरे लिए अर्थहीन है। तूने पाप किया है, राम के हाथों तेरा अंत निश्चित है। राम की इतनी प्रशंसा सुनकर रावण कुछ चिंतित हो गया। उसने खर दूषण को मारने वाला अवश्य कोई शक्तिशाली होगा। उसने तुरंत अपने आठ सबसे बलिष्ठ राक्षसों को बुलाया और उन्हें पंचवटी भेजा। उसने कहा कि राम पर निगरानी रखो और मौका मिलते ही उन्हें मार डालो। उधर सीता को पाने के लिए रावण ने अपनी योजना कर ली। उन्हें अंतःपुर से निकालकर अशोक वाटिका में बंदी बना दिया। कड़ा पहरा लगा दिया गया। राक्षसों राक्षसियों को स्पष्ट निर्देश थे, सीता को किसी तरह का शारीरिक कष्ट न हो, उनके मन को दुख पहुंचाओ, अपमानित करो, लेकिन सीता को कोई हाथ न लगाए। रावण ने सब कुछ किया पर सीता का मन नहीं बदला। वे बार बार राम का ही नाम लेती, शेरों के बीच हिरनी की तरह बैठी रहती, डरी सहमी रो रो कर दिन काट रही थी। सोने की हिरण ने उन्हें सोने की लंका में पहुंचा दिया था। यहाँ से उन्हें राम ही बचा सकते थे। धन्यवाद मित्रों।